नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में Friends, आप लोगों के लिए on public demand मैं ये ले के आया हूँ Office 365 और Office 2019 में क्या-क्या difference है आपको पता ही होगा Office, Microsoft अपना हर महीने कुछ ना कुछ अपग्रेड करता है Office 365 में इसने बिलकुल चेंज कर दिया है Ribbon चेंज कर दिया है बहुत सारे नए-ने formulas लिया है Excel में, Word में, PowerPoint में, Access में बहुत चीजें चेंज कर दी है तो ये वीडियो आपको end तक देगनी है ताकि आपको पता लगे Office 365 और Excel 2 2019 में क्या difference है तो चलिए बिना time waste की हुए अपने topic में move होते हैं और ये सीखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने system में Office 365 install कर लिया है सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए ताकि मैं आप लोगों को सबसे पहले Office 365 में जो जो नएने features हैं उन सबकी information दे सकूँ तो सबसे बहले तो आप यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमारे पास home का option है home के option यह पूरा ऊपर का पूरे का पूरा ribbon का आप icons देख सकते हैं icons कैसे कैसे change हो गए है Office 2019 में 2016 में icons कुछ और थे और यहाँ पर कुछ और icon आ गए है यह icon में क्या-क्या special है क्या-क्या additional features दिये हैं वो मैं आपको इसके next वाली videos में बताऊँगा यहाँ पर मैं सिर्फ आपको difference दिखाना चाहता हूँ जैसे सबसे बहले आप home ribbon में देख लीजिए home ribbon में आपको यहाँ पर एक idea का option देदिया यह idea का option करता क्या है इसके features क्या-क्या है क्या-क्या additional कर सकता है यह हमारे data से यह मैं आपको सब बताऊंगा थोड़ा आगे move होते insert में भी हम देख सकते है insert में भी icons change कर दिये हैं हमारे पास हमारे पास बहुत सारे नए-ने features भी दे दिये और बहुत सारे नए-ने formula आ गया है जैसे आगर मैं दिखाऊं sort यह देखिए sort का एक formula आ चुका है हमारे पास यह formula करता गया है work कैसे करता है वो मैं आपको सब बताऊंगा यह पूरी एक series है आप बने रहिएगा similar cases में data भी पूरा change हो गया है icons पूरे change हो गया है ऐसे ही हम दूसरे में move होते है हमारे पास word है word में सबसे पहले आप home tab में देखिए home tab में एक dictate करके option आ गया है यह dictate करता गया है यह बहुत ही अच्छा features है friend believe me आप चाहें हिंदी में कुछ बोलिए चाहें English में कुछ बोलिए यह सारा capture कर लेगा मैं आपको इसके पूरी वीडियो दिखाऊंगा इस series में so similar cases में dictate आ गया है word में यहाँ पे देखिए आप symbols सारे change हो गये है icons सारे change हो गये है design हमारे पाँ बहुत ज़ादा आ गये है layout भी हमारे पाँ बहुत ज़ादा आ गया है preferences, mailing, review यह सारे के सारे इनमें icons आप देखिए सारे change हो गये focus क्या करता है क्या benefits है focus के यह मैं आपको सब बताऊंगा तो यह तो रहा आपका word और यह share करने का भी देखिए अब आपको file में जाके share करने की ज़रुएत नी simple यहाँ share करेंगे उसके बाद आप किसी के साथ भी यह share कर सकते है तो यह तो रहा आपका word में अब हम move होते है powerpoint में powerpoint में भी सबसे पहले home tab में dictate option आ गया है और भी बहुत सारे features है moving graphics आ गये है moving graphics का मतलब आप कोई भी एक 3D graphic download कर लीजिए उसके बाद आप उसे move करवा सकते है जैसे जैसे आप करवाना चाहें जी हाँ यह भी features है तो मैं आपको यह भी बताऊंगा powerpoint में क्या-क्या नए-ने features है तो अभी के लिए friends मैंने इतनी information देनी थी आपको कि पूरे पूरे icons change हो गए है क्या-क्या नए-ने features आए है तो आगे इस series में बने रहिएगा ताकि आप लोगों को पता चलते रहे क्या-क्या नए-ने features, formulas और क्या-क्या additional हम कर सकते हैं अपने Office 365 में तो यहाँ पर अपनी वीडियो समाप्त करते हैं दोस्तो धन्यवाद आइकन तो मैं जब भी वीडियो पब्लिश करूँगा Office 365 के regarding तो आप लोगों को नहीं मिल पाएगी और मैं एक पूरी series लाया हूँ Office 2019 और Office 365 के बीच में Office 365 में क्या-क्या new-new features है, पूरी series मिलेगी आपको तो यह वीडियो यह चैनल आपको जरूर देखना है और अपने कमेंट जरूर बताइएगा कि Office 365 आपको कैसा लगा So, thank you friends, thank you so much for watching this video Have a wonderful day, bye-bye